हेलो दोस्तों, Happiest Minds का हम वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं। क्वार्टर फोर और जो फाइनल रिजल्ट्स है वो आउट हुए हैं और डिविडेंड की भी यहाँ पर घोषणा हुई है। तो पहले मैं डिविडेंड पार्ट को एड्रेस कर लेता हूँ। तो Happiest Minds की तरफ से थ्री रुपीज फोर्टी पैसे का डिविडेंड उनकी तरफ से आ रहा है और जुलाई सात आप नोट करके रखिए, इस डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट हो रही है और पेमेंट जो है जुलाई चौबीस और उसके बाद में हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट चीज ध्यान में रखनी है। अब रिजल्ट्स कैसे आए हैं, बहुत सारे नंबर है हमारे पास, तो देख लेते हैं कि क्वार्टर टू क्वार्टर कैसा परफॉर्मेंस है। तो जनरली हमने अभी तक ट्रेंड देखा है क्वार्टर थ्री से क्वार्टर फोर, मतलब जो अक्टूबर से दिसंबर क्वार्टर थ्री था और क्वार्टर फोर जनवरी से मार्च, जो भी कंपनियों के अभी तक कुछ भी रिजल्ट्स आए हैं तो हमको बहुत ग्रोथ देखने को नहीं मिला है और सेम वैसा ही ट्रेंड हमको यहां भी देखने को मिल रहा है। रेवेन्यू अगर आप देखेंगे 377.9 करोड़ का हमको देखने को मिल रहा है क्वार्टर फोर में, क्वार्टर थ्री में 366.8 करोड़ था, तीन परसेंट यहाँ रेवेन्यू यहाँ इंक्रीज हुआ है। मार्जिन आप देखेंगे 26 परसेंट कांस्टेंट है, अच्छी बात है। और प्रॉफिट्स की जब हम बात करेंगे तो टोटल प्रॉफिट बिल्कुल आप देख सकते हैं लगभग बराबर ही है, 57.5 करोड़ था, इस बार 57.6 करोड़ हमको प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। अब पिछली बार जो क्वार्टर फोर का जो रिजल्ट था 52.1 करोड़ प्रॉफिट था, तो प्रॉफिट हमको ईयर ऑन ईयर 10 परसेंट हमको देखने को मिल रहा है। और जब हम रेवेन्यू की बात कर रहे हैं 25 परसेंट रेवेन्यू हमको यहां पर बढ़ता हुआ नजर में आ रहा है। लेकिन एक चीज हमको यह भी समझनी है कि पिछली बार से इस बार अगर आप मार्जिन्स देखेंगे तो थोड़े कम हुए हैं। अगर ये एबिटा मार्जिन ही देखेंगे तो पिछली बार 26.3 परसेंट था, इस बार 26 परसेंट यहां पर हुआ है। नेक्स्ट जो नंबर है, जब हम IT कंपनियों को देख रहे हैं कि किस हिसाब से एट्रिशन हो रहा है, और ये एक्सपेक्टेड भी था कि एट्रिशन के नंबर्स यहां पर कम हो सकते हैं, क्योंकि अभी IT में ही रोज के लगभग न्यूज आ रहे हैं कि कंपनियों में छटाई हो रही है, पिंक स्लिप जैसा हो रहा है। इनफैक्ट बड़े-बड़े ग्लोबल कंपनियों में जो है हमको चैलेंजेस देखने को मिल रहा है, मेटा हो, अमेजन हो, आए दिन ये खबर आती रहती है। तो एट्रिशन यहां कम हो रहा है और किसी भी कंपनी के लिए एट्रिशन कम हो पॉजिटिव न्यूज है। 19.8 परसेंट ये कम एट्रिशन ही कहा जाएगा, जो कि पिछली बार आप देखिए 22.7 परसेंट था। तो ये एक अच्छा न्यूज है। अगला नंबर है ज्योग्राफी, बिजनेस कहां से आ रहा है? अमेरिकन मार्केट से मैक्सिमम बिजनेस आ रहा है 70.5 परसेंट का, और बाकी यूरोप से, भारत से, बाकी सब जगह से आ रहा है। तो इसीलिए बहुत हद तक जो बिजनेस है Happiest Minds का डिपेंडेंट हो जाता है कि अमेरिका की मार्केट क्या कर रही है, और अमेरिकन मार्केट में अभी चैलेंजेस हैं जो कि हमको देखने को मिल रहा है, क्योंकि रेट जिस हिसाब से बढ़े हैं वहां पर, तो वहां जो कस्टमर्स हैं तो वो भी थोड़ा कॉशस हो गए हैं। और हमने अभी देखा कुछ बैंक्स की भी वहां हालत खराब है, कुछ बैंक्स भी वहां पर टूट रही है, हमको न्यूज आती रहती है स्लो डाउन की, रिसेशन की। तो सोचिए वहां के जो कस्टमर है वो अभी कुछ नया खर्चा करने से पहले थोड़ा सा कतराएंगे। तो इसीलिए ये चीज को जो है हमको आपको ध्यान में, जब भी हम बिजनेस एनालिसिस कर रहे हैं तो हमको ध्यान में रखना है। जब Happiest Minds की जब हम बात कर रहे हैं तो मैं आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स रखता हूं। देखिए अच्छी चीजों में जैसे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड अच्छा है 27.4, रिटर्न ऑन इक्विटी 28.9 स्क्रीनर के डेटा के हिसाब से, तो ये सब कुछ स्ट्रॉन्ग नंबर्स है।
डेट ज़्यादा है 0.66 परसेंट है। तो मैं यहाँ पर रेटिंग देख लेता हूँ कि क्या रेटिंग उनकी मज़बूत है या फिर रेटिंग कमज़ोर है। तो केयर की रेटिंग है, ये डबल ए माइनस की रेटिंग है। अब ये बेस्ट रेटिंग नहीं कही जाएगी, बेस्ट रेटिंग होती है ट्रिपल ए, उसके बाद आती है डबल ए प्लस, फिर आता है डबल ए, फिर आता है डबल ए माइनस। ये स्टेबल रेटिंग है, ये आप मान सकते हैं अबव एवरेज जैसा रेटिंग है। अगर ये रेटिंग ट्रिपल बी होता है या डबल बी होता तो फिर शायद थोड़ी चिंता हो सकती थी, लेकिन डबल ए माइनस आप मान सकते हैं कि टॉप की रेटिंग बिल्कुल नहीं है, लेकिन अबव एवरेज जो डिस्टिंक्शन वाला जो समझ लीजिए वैसा है कि वैसी रेटिंग है, तो ये ठीक ठाक रेटिंग कही जाएगी। अब देखिए कंपनी की जब हम बात कर रहे हैं मार्केट कैप के हिसाब से 12,574 करोड़ है। तो वैल्यूएशन को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए ईपीएस 14.7 है, उसको हम डिवाइड यहां पर करेंगे जो भी शेयर प्राइस है पर शेयर के साथ, तो हमको पीई रेशियो यहां मिलेगा 58 दिखा रहा है। ये इनफैक्ट और कम होगा क्योंकि अभी के जो रिजल्ट्स हैं वो अपडेट अभी तक नहीं हुए हैं, ये रिजल्ट्स आने के बाद ये 16 के आसपास में हो जाएगा। तो 16 के साथ भी मैं डिवाइड करूंगा तो भी ये जो नंबर है पी रेशियो ये 53 54 के आसपास रहेगा। अब प्राइस टू अर्निंग का मतलब क्या है कि कंपनी अगर एक रुपया का प्रॉफिट कर रही है तो मार्केट कितना टाइम्स वैल्यूएशन देने के लिए रेडी है। तो 50 टाइम्स, जो 58 टाइम्स, 53 टाइम्स जो भी नंबर है, क्या ये कम है या ज्यादा है? तो पहली चीज हम देख लेते हैं कि जो दूसरी जो स्मॉल कैप और मिड कैप की जो कंपनियां हैं उनका कैसा पी रेशियो है। जैसे टाटा एलेक्सी 59 है, एल टी टी एस 33 है, परसिस्टेंट 38 के आसपास, एम्फासिस 21, ओरेकल 17 18 के आसपास, कोफोर्ज 34। तो आप देख सकते हैं Happiest Minds और टाटा एलेक्सी को सबसे ज्यादा पी रेशियो मिला है। इनफैक्ट आप लार्ज कैप की कंपनियों में चले जाएंगे, टीसीएस में देख सकते हैं 25 से 30 के बीच में रहता है, या इंफोसिस में 20 से 25 हमने देखा है, एचसीएल में 18 से 20 के रेंज में आपको देखने को मिलेगा। तो लार्ज कैप में तो पी रेशियो कम रहता है, स्मॉल कैप को थोड़ा सा यहाँ हाई वैल्यूएशन इसलिए भी मिला हो सकता है क्यों, क्योंकि यहाँ एक्सपेक्टेशन फास्ट ग्रोथ का हो सकता है और फास्ट ग्रो कर भी रही है, लेकिन हमको ग्लोबल चैलेंजेस भी देखना है। पीई रेशियो Happiest Minds का यहाँ पर ज्यादा है, ये 50, 55, 58 थोड़ा हाई पी रेशियो बिल्कुल हमको देखने को मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पर एनालाइज करूं, कंपनी बहुत बढ़िया है, लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से शायद मैं यहाँ पर पर्सनली अपनी बात करूं तो मैं यहाँ थोड़ा सा मेरे वॉच लिस्ट में रखूंगा, लेकिन मैं यहाँ पर जो है पैसा इन्वेस्ट नहीं करूंगा। मीडियन पी 68 69 है, लेकिन देखिए Happiest Minds का आईपीओ भी आया था बिल्कुल पेंडेमिक के टाइम में, मुझे याद आता है ये सितंबर अक्टूबर जो 2020 है उस समय में ये आईपीओ आया था। उस हिसाब से अभी देखें तो अभी इसको 3 साल भी नहीं हुए हैं और एक बड़ी बुल मार्केट भी हमने उस समय में देखी हुई थी। शेयर प्राइस को मैंने 1200 1300 उसके ऊपर भी लेवल में मैंने जाते हुए देखा हुआ है, लेकिन उस समय में पी रेशियो 144 था जो कि टोटली अनसस्टेनेबल था।
और अभी भी 58 60 थोड़ा सा यहाँ पर ज्यादा है। ये बात अच्छी है कि 144 का पी रेशियो से 136 के पी रेशियो से अभी 58 आया है। ऑब्वियसली उस लेवल से तो ये जो है थोड़ा सा नीचे देखने को मिल रहा है, लेकिन हमको जब भी हम बिजनेस एनालिसिस कर रहे हैं तो ये भी देखना है ग्रोथ पोटेंशियल कैसा है। ग्रोथ पोटेंशियल यहाँ पर स्ट्रांग है, लेकिन मैक्रो हेडविंड्स सभी IT companies में हमको देखने को मिल रहा है। तो एक स्ट्रांग रिजल्ट्स हैं, स्ट्रांग ग्रोथ के नंबर्स है यहाँ पर जब हम Happiest Minds की बात कर रहे हैं, लेकिन वैल्यूएशन थोड़ा सा महंगा है दोस्तों। लास्ट में आप हमारा अर्ली फाइनेंशियल AZadi ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर फ्री क्लासेस भी मैं लेता रहता हूँ, इनफैक्ट फ्री वीडियोस भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आप मार्केट में बिगनर हैं, चीजों को सीखना चाहते हैं, डायरेक्शन चाहते हैं, कॉन्सेप्ट्स को समझना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म को सोचना चाहते हैं, तो ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं, फ्री वीडियोज हैं, आपको वैल्यू जरूर देगा। आप जो ऐप है उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, वहां से ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। साथ साथ फ्री मटेरियल्स वहां मैं अपलोड करता रहता हूं और courses भी एक्सप्लोर कर सकते हैं जो कि हैवी डिस्काउंट में है। अब फाइनल रिजल्ट्स एक स्ट्रॉन्ग नतीजे हैं। ईयर ऑन ईयर 30% का यहां पर रेवेन्यू ग्रोथ हुआ है और प्रॉफिट्स भी अगर हम देखेंगे 27.5% है। मार्जिन 16.16% और 15.9% मार्जिन गिरे नहीं है, ये भी स्ट्रॉन्ग नंबर है। तो एक रिजल्ट्स की जब हम बात करेंगे तो यहां पर रिजल्ट्स अच्छे आए हैं, बस यहां पर वैल्यूएशन थोड़ा सा ज्यादा है, क्योंकि जब वैल्यूएशन ज्यादा होता है तो मार्केट का एक्सपेक्टेशन भी बहुत ज्यादा है। अभी यही पी रेशियो समझ लीजिए 20 या 25 होता और ये नतीजे होते तो फिर बहुत ही पॉजिटिव हो जाता, लेकिन ऑलरेडी जब पी रेशियो हाई है तो मार्केट के एक्सपेक्टेशन भी यहां पर Happiest Minds से यहां पर ज्यादा है। बाकी की डिटेल्स आती रहेंगी, हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। अर्ली फाइनेंशियल AZadi में सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।